Scorpio तो खुद में एक ऐसी गाड़ी है जिसको किसी भी पहचान की ज़रूरत नहीं है और काफ़ी टाइम से ये गाड़ी जो है राज कर रही है अपने सेगमेंट के अंदर और हर किसी बंदे को इसकी चाह रहती है कि ये गाड़ी मेरे पास हो, किसी ना किसी एज के अंदर वो इसको ड्राइव करे, इसको ऑन करे, तो हर बंदे की एक ख्वाहिश रहती है। सो Mahindra ने अभी रिसेंटली इस कार के अंदर कुछ चेंजेस किए हैं और यहाँ पे उन कस्टमर्स के लिए जो उसी पुरानी गाड़ी के साथ, जो पहले जो लुक आ रही थी उसी के साथ कंटिन्यू करना चाह रहे थे, उनके लिए एक गाड़ी रखी है Scorpio क्लासिक, तो वह भी, भी कंटिन्यू है वहाँ पे। और उन कस्टमर्स के लिए जो चाह रहे थे एक अच्छा उनको एक बड़ा स्टांस यहाँ पे मिले और साथ में कुछ प्रीमियमनेस भी मिले, तो उनके लिए Mahindra ने लॉन्च किया है scorpio n. तो इस वीडियो के अंदर हम scorpio n के बारे में ही बात करेंगे और इसी गाड़ी को बिग डैडी ऑफ SUVs भी Mahindra ने बोला है। तो इस वीडियो के अंदर हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या कुछ फीचर्स आपको यहाँ पे मिलते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही दूसरे सोशल मीडिया हैंडल्स पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और अब हमारी वेबसाइट carquestindia.com भी लाइव है, तो अगर आप ऑटोमोबाइल से रिलेटेड ब्लॉग्स रीड आउट करना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। सो वेरिएंट के बारे में बात करने से पहले मैं धन्यवाद करना चाहूँगा PP automotives का, जिन्होंने हमें ये कार अरेंज कराई इस वीडियो के लिए। और अगर आप Mahindra की कोई भी कार परचेज़ करना चाह रहे हैं तो जो डीलर के contact details हैं वो सारे आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएंगे। सो स्टार्ट इस कार के वेरिएंट से यहाँ पे कर लेते हैं। जो स्टार्टिंग होती है इस कार की Z2, Z4, Z6, Z8 और Z8L। ये जो वेरिएंट आप देख रहे हैं टॉप वेरिएंट है इसका Z8L। और जो कलर ऑप्शन मिलते हैं टोटल सेवन कलर ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेंगे। ये जो कलर आप देख रहे हैं ये ब्लैक कलर है और इस कलर के अंदर इस गाड़ी की जो लुक है वो बिल्कुल ही अलग यहाँ पे निकल के आती है, जैसे अभी आपको यहाँ पे दिख भी रही होंगी। इसके अलावा आपको एक वाइट कलर मिलेगा, सिल्वर, रेड, ग्रीन, एक ऑरेंज शेड आपको मिलेगा और एक गोल्ड कलर आपको मिलेगा। तो ये कलर ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिलेंगे। जैसे मैंने आपको बताया कि ये टॉप वेरिएंट है और ये फोर बाय फोर है यहाँ पे। तो इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। जब कार को फ्रंट से आप देखते हैं काफ़ी ज़्यादा वाइड ये गाड़ी यहाँ पे देखने को लगती है और इसकी जब इस सामने वाली ग्रिल को आप देखते हैं तो इसका लुक्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। यहाँ पे क्रोम की आपको ये यहाँ पे वर्टिकल लाइंस दी गई हैं जो इस ग्रिल को काफ़ी ज़्यादा अच्छा यहाँ पे बना रही है। ऊपर की तरफ भी क्रोम का यूजेस किया गया है और सेंटर में यहाँ पे आपको ये इस Mahindra का नया लोगो देखने को मिलेगा। अगेन इसकी जो फिट एंड फिनिश की गई है और ये देखने में भी काफ़ी अच्छा यहाँ पे लग रहा है। नीचे की तरफ आपको फ्रंट में कैमरा दे दिया गया है और ये जो अपर जो स्ट्रिप है इसको as it is in headlamps में भी कंटिन्यू रखा गया है। यहाँ पे आपको ड्यूल बैरल आप इसको बोल सकते हैं कि आपको यहाँ पे एलईडी सेटअप मिलता है। ये आपको इधर की तरफ मिल जाएगा प्रोजेक्टर जो बेसिकली लो बीम के लिए है और इधर आपको हाई बीम के लिए मिलेगा और दोनों ही जो है ये एलईडी लाइट्स आपको यहाँ पे दी गई है। यहाँ पे आपको सिक्वेंशियल टर्न इंडिकेटर्स देखने को मिल जाएंगे और जब थोड़ा नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पे तो ये आपको यहाँ पे एलईडी फॉग लैंप्स मिल जाएंगे और साथ में यहाँ पे ये आपको एलईडी दिए गए हैं, जो अगेन इस कार के लुक्स को काफ़ी ज़्यादा अच्छा यहाँ पे बना देता है। सामने की तरफ दो सेंसर्स आपको मिलेंगे जो बेसिकली कॉर्नरिंग में यहाँ पे आपकी हेल्प करने वाले हैं और यहाँ पे आपको कुछ ये स्पेस दिया गया है जो बेसिकली एयर सर्कुलेशन के लिए है, तो एयर यहाँ से प्रॉपरली सर्कुलेट होती रहेगी। उसके बाद जब सामने का ये पार्ट आप देखते हैं तो यहाँ पे जो इसका चिन गार्ड है इसको यहाँ पे सिल्वर फिनिश दे दी गई है और अपर पार्ट पे यहाँ पे मैट ब्लैक का यूजेस किया गया है जो आपको हल्का सा साइड्स में भी दिखाई देगा। और फिर उसके बाद जब आप इसका बोनेट आप देखते हैं तो इसका जो स्टांस है आप देख सकते हैं कि हाइट कितनी ज़्यादा इसकी अच्छी है। आप देख सकते हैं कि मेरे यहाँ तक ये गाड़ी आ रही है, तो हाइट जो है इसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी यहाँ पे रखी गई है। साथ ही वाइपर्स आपको रेन सेंसिंग मिल जाएंगे, ऑटो हेडलैम्प्स यहाँ पे दिए गए हैं। तो ये थे फ्रंट लुक्स। अब एक बार गाड़ी को साइड से भी हम देख लेते हैं। तो जैसे ये एक SUV सेगमेंट है तो गाड़ी की जो लेंथ है वो भी काफ़ी अच्छी खासी यहाँ पे रखी गई है। हाइट भी आप देख सकते हैं, हाइट भी यहाँ पे काफ़ी अच्छी खासी रखी गई है। एक बार टायर साइज़ की बात यहाँ पे कर लेते हैं। जो टायर साइज़ जब आप देखते हैं तो यहाँ पे आपको एटीन इंचज़ का अलॉय व्हील देखने को मिलेगा। 255 बाई सिक्सटी इसका टायर प्रोफाइल रखा गया है और न्यू महिंद्रा लोगो आपको यहाँ पे दिया गया है और ऑल फोर डिस्क ब्रेक्स आपको मिल जाएंगी। सभी फोर साइड्स में स्कर्टिंग देखने को मिल जाएगी और लोअर जो पार्ट है यहाँ पे सिल्वर टच दिया गया है। ऊपर की तरफ यहाँ पे भी क्रोम यूजेस आपको दिखाई देगा जो वहाँ से स्टार्ट होके एज it is इस रियर मिरर को भी कवर करके ऊपर तक चला जाता है। तो ओवरऑल जो साइड है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी यहाँ पे लगती है। उसके बाद एक और अच्छी चीज़ है कि इनका जो साइज़ है, ग्लासेस का साइज़, वो काफ़ी अच्छा यहाँ पे रखा गया है, जिसकी वजह से जो अंदर पैसेंजर्स बैठे हैं उनको काफ़ी कंफर्टेबल और काफ़ी रूमी यहाँ पे फील होने वाला है। ओ आर वी एम्स का साइज़ अगेन काफ़ी अच्छा रखा गया है। इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल फोल्डेबल आपको मिलेंगे टर्न इंडिकेटर्स के साथ में। सो जो रूफ रेल्स है वो भी फंक्शनल रूफ रेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी और क्रोम का यूजेस आपको इन हैंडल्स में भी दिखाई देगा। आपको रिक्वेस्ट सेंसर को ड्राइवर साइड और ड्राइवर साइड भी रिक्वेस्ट सेंसर देखने को मिलेगा और रियर में बूट पे भी आपको रिक्वेस्ट सेंसर देखने को मिलेगा। आप एक बार गाड़ी का रियर भी चेक कर लेते हैं। जो रियर प्रोफाइल है कार के वो भी काफ़ी अच्छे यहाँ पे लगते हैं। आप हाइट जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि काफ़ी अच्छी इसकी रखी गई है। ऊपर की तरफ आपको शार्क फिन एंटीना यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। देन यहाँ पे स्पॉइलर और high mount stop lamp, rear shield पे आपको वाइपर, वॉशर, डिफोगर वो यहाँ पे दिए गए हैं। टेल लाइट्स जब आप गाड़ी की देखते हैं तो इनका डिज़ाइन काफ़ी अच्छा रखा गया है। एलईडीज़ का यहाँ पे यूज़ किया गया है और यहाँ पे आपको सीक्वेंशियल टर्न इंडिकेटर्स मिल जाएंगे, ब्रेक लाइट आपको यहाँ पे मिलेगी और साथ में ही आपको यहाँ पे scorpio n की बैजिंग दी गई है। कुछ लोग इसको स्कॉर्पियन पढ़ते हैं लेकिन ये scorpio n है और इसका जो लोगो है इसकी प्रॉपर यहाँ पे फिट एंड फिनिश की गई है। उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया था कि रियर में भी रिक्वेस्ट सेंसर मिल रहा है तो यहाँ पे भी आपको रिक्वेस्ट सेंसर दिया गया है। अभी उसको चेक करते हैं ओपन करके कि कितना आपको स्पेस मिलेगा। जैसे मैंने बताया कि ये फोर व्हील ड्राइव है तो यहाँ पे फोर एक्सप्लोरर का बैजिंग देखने को मिल जाएगा और ये सिर्फ फोर व्हील ड्राइव के साथ ही आपको मिलेगा। रियर जब आप इसका बम्पर देखते हैं, स्किड प्लेट यहाँ पे दी गई है और ये मैट ब्लैक फिनिश का यूजेस किया गया है। स्पेयर व्हील नीचे की तरफ आपको मिलेगा। टोटल आपको फोर पार्किंग सेंसर्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, रिफ्लेक्टर्स और ये बैकलाइट आपको दी गई है। और जो कैमरा है अगेन उसकी पोजीशनिंग यहाँ पे रखी गई है और पोजीशनिंग भी उसकी अच्छी रखी गई है। अब एक बार चेक कर लेते हैं इसका बूट। सो, अभी जैसे जो तीनों रोज़ हैं वो स्टैंडिंग पोजीशन में है। तो उसके बाद आपको ये कुछ स्पेस यहाँ पे मिलने वाला है। ऑफ कोर्स आप सीट्स को फोल्ड करना चाहें तो इन सीट्स को आराम से फोल्ड भी आप कर सकते हैं। तो ये बैग यहाँ पे रखा हुआ है और ये प्रॉपरली इस वजह से आ रहा है क्योंकि ये इसका जो डिज़ाइन इसको किया गया है, इसको थोड़ा अंदर की तरफ रखा गया है, जिसकी वजह से इस पार्ट को आप यूटिलाइज़ अच्छे से कर पा रहे हैं। और मैं आपको इसका सिटिंग कंफर्ट भी दिखाऊंगा कि रियर में किस तरह का सिटिंग कंफर्ट यहाँ पे रहने वाला है। तो अगर आप कम बंदे ट्रैवल कर रहे हैं और लगेज ज़्यादा है तो आप यहाँ से इसको फोल्ड करके लगेज यहाँ पे आराम से रख पाएंगे। थर्ड रो के एक्सेस के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, क्योंकि आपको जो फोर व्हील ड्राइव यहाँ पे मिलती है वो सेवन सिटिंग के साथ ही मिलेगी। सो आपको इस लीवर के साथ आप इसको यहाँ से फोल्ड कर सकते हैं। उसके बाद आप आराम से यहाँ पे अंदर की तरफ एंटर कर पाएंगे। सो, अभी जो सीट है वो काफ़ी पीछे की तरफ है, एक बार इसको थोड़ा एडजस्ट करा देते हैं। रजत भाई एक बार आओगे प्लीज़? तो अभी सामने वाली जो सीट है वो भूपेंद्र भाई की हाइट के हिसाब से एडजस्ट है, क्योंकि अभी भूपेंद्र भाई सामने वाली सीट पे बैठे थे। एक बार आप अपने हिसाब से बैठ के एडजस्ट कर दो आप सीट को। सो, मतलब आप ये लगा लो कि पाँच आठ के लगभग का बंदा सामने की तरफ बैठा है और उसके बाद लगभग इतनी ही हाइट अपना रजत भाई की है। और उसके बाद जब स्पेस आप यहाँ पे देखते हो तब मेरे को यहाँ पे लेग रूम ठीक मिल जाता है, लेकिन थाई सपोर्ट का जो इशू है वो सभी में रहता है इस सिटिंग में जब आप जाते हैं। तो नॉर्मली अगर मेरे को शॉर्ट ट्रैवल करना है तो कंफर्टेबली मैं इस पर कर सकता हूँ, लेकिन मैं लंबा ट्रैवल नहीं कर पाऊँगा। दोनों तरफ आपको ये यहाँ पे दिए गए हैं बेसिकली मोबाइल होल्डर्स, तो आप मोबाइल इनमें रख पाएंगे, ये दोनों तरफ आपको मिलते हैं। और एक ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट भी आपको यहाँ पे मिलेगा। और ऊपर की तरफ आपको यहाँ पे स्पीकर्स भी दिए गए हैं, तो इनका भी मतलब म्यूज़िक आपको रियर तक सुनाई देगा और ये रीडिंग लाइट्स भी आपको मिलेंगी। सो, ये आपको पीछे कुछ मिल रहा है। अब एक बार इसका सेकंड रो का कंफर्ट भी चेक कर लेते हैं। सो, एक बार बाहर आपको आना पड़ेगा और फिर आपको ये सीट फोल्ड करनी पड़ेगी। सो, एक बार जब यहाँ पे आप देखते हैं, सो सिटिंग सेकंड रो तो इसका काफ़ी कंफर्टेबल लगा, वो बैठते ही यहाँ पे फील हो जाता है कि सिटिंग जो है वो कंफर्टेबल है। थाई सपोर्ट आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा खासा थाई सपोर्ट यहाँ पे आपको मिल रहा है। रिक्लाइन एंगल प्रॉपर आपको मिल रहा है और अपने हिसाब से आप इसको जहाँ भी आप एडजस्ट करना चाहें आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। दो बंदों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है, तीन बंदे बैठना चाहें तो तीन बंदे भी बैठ सकते हैं, क्योंकि सेंट्रल हम्प को यहाँ पे काफ़ी डाउन रखा गया है, तो तीन बंदे भी कंफर्टेबली बैठ पाएंगे। सो, आपको एक सेंटर में आर्मरेस्ट यहाँ पे दिया गया है, जिसके अंदर दो कप होल्डर्स आपको दिए गए हैं। इसको इस तरह से पोजीशन किया गया है, साइज़ इसका इतना ज़्यादा नहीं है। सो, आप कंफर्टेबली, मतलब कई बार होता है ना कि आप बीच में आराम से रख सकते हैं, तो वो यहाँ पे पॉसिबल नहीं हो पाएगा, आपको साइड्स का यूज़ करना पड़ेगा। सो, मेरे हिसाब से अगर इसको इसी तरह से रखा जाता तो और ज़्यादा ये अच्छा हो सकता था। अभी इस तरह से बैठते हैं तो इसके बीच में आपका हाथ जाने वाला है। और दो हेडरेस्ट आपको यहाँ पे मिलेंगे जो एडजस्टेबल है। सेंटर में एक दिया गया है जो फिक्स्ड है, तो मतलब सेंटर में किसी बच्चे को आप बिठाना चाहें तो आप यहाँ पे बिठा पाएंगे। सो, ये था इसका रियर सिटिंग कंफर्ट। अब ड्राइवर सीट पे चलने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा India's largest online spare part expert के बारे में, जो है बुडमो। अगर आप अपनी किसी भी कार के लिए स्पेयर पार्ट ऑर्डर करना चाह रहे हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं बुडमो का, और जो लिंक्स हैं सारे वो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मिल जाएंगे। जस्ट आपको क्या करना है, आपको ऐप डाउनलोड करनी है और जो भी आपकी कार है उसकी डिटेल्स सारी वहाँ पे आपको फिल करनी है कि कौन सा वेरिएंट आप यूज़ कर रहे हैं, कौन सा मॉडल आप यूज़ कर रहे हैं, पेट्रोल डीजल आप यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद आप ओ ई एम के कैटेगरी के थ्रू आप सर्च आउट करेंगे और जो भी पार्ट आपको चाहिए उस पार्ट को जस्ट आपको सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद ऐड टू कार्ट करना है। और एक अच्छी बात यहाँ पे ये है कि आपको टेन डेज़ का एश्योर्ड रिटर्न भी मिल रहा है। इन केस आप उस पार्ट को रिटर्न करना चाहें तो उस पार्ट को आप ईजिली रिटर्न भी कर सकते हैं। तो ये था रियर सिटिंग कंफर्ट। अब ड्राइवर सीट पे चलते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको कीज़ दिखा देता हूँ। मैं डोर ट्रिम आपको दिखाना भूल गया कि डोर ट्रिम किस तरह के आपको यहाँ पे मिलते हैं। तो डोर ट्रिम्स आप एक बार देख लीजिए। ये आपको यहाँ पे ब्राउन यूजेस दिया गया है, ब्राउन फिनिश दी गई है, ड्यूल टोन आप इसको बोल सकते हैं। ये हार्ड प्लास्टिक है, ये यहाँ पे लेदरेट का यूजेस किया गया है, ये ग्लोसी ब्लैक फिनिश है। और ये जो हैंडल्स हैं इनको आप थोड़ा ग्रे शेड या सिल्वर फिनिश आप बोल दीजिएगा। और यहाँ पे एक बॉटल होल्डर और स्पीकर आपको मिल रहा है। अब ड्राइवर सीट पर चलने से पहले की दिखा देता हूँ। तो इस तरह की की आपको मिलेगी, इधर की तरफ महिंद्रा का लोगो और इधर की तरफ लॉक अनलॉक और बूट अनलॉक के ऑप्शंस आपको मिलेंगे। कुछ एक फीचर्स आपको इसके अंदर मिलते हैं। सो, अगर मैं इसको प्रेस करके रखता हूँ तो इसके जो मिरर्स हैं, अभी ड्राइवर डोर ओपन है इस वजह से ये लॉक नहीं हो रही है, तो ये ऑटोमेटिकली नीचे हो जाएंगे। अभी जैसे इसके जो मिरर्स हैं वो नीचे की तरफ चले गए हैं और सनरूफ जो है सनरूफ भी इसकी ओपन हो गई है। तो सेम ये रहेगा, अगर मैं इसको लॉक करता हूँ तो जो मिरर्स हैं ये आप ऊपर की तरफ ये क्लोज हो जाएंगे और ऑटोमेटिक जो सनरूफ है वो भी बंद हो जाएगी। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर मुझे लगा। अगर आपकी गाड़ी कहीं गर्मियों में ऐसी जगह खड़ी है जहाँ पे गर्मी जो है वो ज़्यादा हो रखी है हीट, तो आप इसको ओपन कर सकते हैं, तो एयर सर्कुलेशन होगा और आपको टाइम मिलेगा कि आपकी गाड़ी थोड़ी जो है कूल डाउन हो जाए। एक्सेस बटन आपको यहाँ पे भी मिल रहा है, तो इसका यूज़ करके लॉक अनलॉक आप कर पाएंगे। और अच्छी बात है कि आपको यहाँ पे फुटरेस्ट भी मिल रहा है, तो इसका यूज़ करके आप आराम से अंदर की तरफ जा सकते हैं। यहाँ पे जब आप कंट्रोल्स देखते हैं तो यहाँ पे आपको ऑल फोर पावर विंडोज़ के कंट्रोल मिल रहे हैं। ड्राइवर को ड्राइव one touch up down रहने वाली है यहाँ पे, और ये कंप्लीट ग्लोसी पैनल आपको मिलने वाला है। इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल फोल्डेबल के आपको यहाँ पे कंट्रोल्स दिए गए हैं। लॉक अनलॉक आप यहाँ से कर पाएंगे और ईजिली आप इस हैंडल का यूज़ करके अंदर की तरफ एंटर कर सकते हैं। ड्राइवर सीट जो है वो आपको यहाँ पे इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट के साथ मिल रही है, आप इलेक्ट्रिकली इसको एडजस्ट यहाँ से कर सकते हैं। तो ये सारे आपको फीचर्स मिल रहे हैं। उसके बाद एक बार स्टीयरिंग आप देख लीजिए। सो स्टीयरिंग जो आपको यहाँ पे मिलेगा, इसको टिल्ट एडजस्टमेंट आपको मिलेगी, टेलीस्कोपिक ऑप्शन नहीं दिया गया है। लेदर रैप्ड आपको ये मिलने वाला है और डी कट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इधर की तरफ आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के कंट्रोल्स और क्रूज कंट्रोल दिया गया है। इधर की तरफ आपको मिल जाएंगे मल्टीमीडिया के कंट्रोल। और सेंटर में ये महिंद्रा का लोगो काफ़ी अच्छा यहाँ पे लग रहा है। अगेन फिट एंड फिनिश काफ़ी अच्छे से इसकी की गई है। इधर की तरफ जब आप देखते हैं तो लाइट की हाइट आप यहाँ से एडजस्ट कर पाएंगे और यहाँ से फ्रंट जो सेंसर्स हैं वो पार्क असिस्ट ऑन कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको मिल जाएगा इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन। अब एक बार इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी चेक कर लेते हैं। सो, जैसे ही इग्निशन ऑन करते हैं तो इस तरह का आपको क्लस्टर यहाँ पे ये देखने को मिलेगा। ओवरऑल इसका डिस्प्ले जो है वो काफ़ी अच्छा आपको लगने वाला है। अब ब्राइटनेस थोड़ी अच्छी लगी। सो, इधर की तरफ आपको ये आरपीएम मीटर मिलने वाला है, उधर की तरफ स्पीडोमीटर और सेंटर में एक डीआईएस है जिसके अंदर सारी इन्फॉर्मेशन आपको ये शो करेगा जो भी आपको चाहिए। अभी जैसे टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम आपको ये दिखा रहा था, driver info, fuel info, digital speed, तो हर चीज़ आपको ये सामने की तरफ यहाँ पे शो करेगा। आप जो भी चीज़ सेलेक्ट करना चाहें आप उसको ओके कीजिएगा तो आपको हर चीज़ ये सामने की तरफ शो करेगा। ओवरऑल जो इसका डिज़ाइन है क्लस्टर का वो काफ़ी अच्छा यहाँ पे रखा गया है। अब ड्राइवर इन्फो आप देखना चाह रहे हैं तो सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से देख सकते हैं। अब इसके सेंट्रल कंसोल और डैशबोर्ड के बारे में बात कर लेते हैं। सो, जब डैशबोर्ड आप इस गाड़ी का देखते हैं तो फिट एंड फिनिश आपको काफ़ी अच्छी लगेगी। और जैसे आपको Scorpio जो रेगुलर पहले भी आती थी उसका जो डैशबोर्ड है उसकी जैसे जो विड्थ जो है वो कम रखी गई है, तो सेम यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे प्रीमियम टच आपको दिया गया है। तो फिट एंड फिनिश काफ़ी अच्छी है और ये प्लास्टिक मटेरियल है बेसिकली, और ये यहाँ पे सॉफ्ट टच यूजेस किया गया है। उसके बाद यहाँ पे जब आप देखते हैं इसका सेंट्रल कंसोल तो ये आपको एक एट इंचेस का टच स्क्रीन म्यूजिक सिस्टम यहाँ पे दिखाई देगा। ट्वेल्व स्पीकर सिस्टम आपको यहाँ पे मिलता है बाय सोनी। तो इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है और इसका जो साउंड चेक है वो आपको हमारे इंस्टाग्राम हैंडल पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको एप्पल कारप्ले और Android ऑटो वायरलेस दिया गया है और साथ में ये जो कंट्रोल्स आप देख रहे हैं सारे इस म्यूजिक सिस्टम के रखे गए हैं। उसके बाद नीचे की तरफ आपको एसी के कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे। टू जोन एसी आपको यहाँ पे मिलता है और आप उसकी एडजस्टमेंट कर पाएंगे। और जो आपको डिस्प्ले है वो यहाँ पे म्यूजिक सिस्टम के ऊपर ही दिखाई देगा, जैसे आपको दिखाई दे रहा है तो यहाँ पे 24 डिग्री 24 आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर पाएंगे। कुछ एक कंट्रोल्स आपको यहाँ पे मिलते हैं, बेसिकली आइडियल स्टार्ट स्टॉप और ये फ्रंट कैमरा, एसओएस, ये हजार्डस लाइट, ट्रैक्शन ऑफ और डिसेंट कंट्रोल। तो ये आपको कंट्रोल्स दिए गए हैं। ये एक डमी यहाँ पे रखा गया है। उसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है एक वायरलेस चार्जिंग पैड। तो अगर आपका मोबाइल वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता है तो आप चार्ज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जब आप देखते हैं बेसिकली डिस्प्ले है पैसेंजर एयरबैग डीएक्टिवेट और एक्टिवेशन के लिए। फिर आपको यहाँ पे ये जो ट्रांसमिशन है अभी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है तो उसका लीवर आपको यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे आपको मिल जाएगा ये टेरेन रिस्पॉन्स मोड्स दिए गए हैं आपको, मड, सैंड और ऑफ रोड, ये सारे आपको मोड्स यहाँ पे दिए गए हैं। फोर व्हील लो और फोर व्हील हाई, और आप अपने हिसाब से इनको चेंज कर सकते हैं। सो, अगर ये फोर बाई फोर है इस वजह से आपको ये कंट्रोल्स मिल रहे हैं। अगर फोर बाई फोर ना होती है तो आपको जिप जैप जूम ये आपको ड्राइव मोड्स यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। एक आपको ये कप होल्डर्स दिया गया है और सेंटर में एक आर्मरेस्ट है जो फिक्स्ड है, आप इसको स्लाइड नहीं कर पाएंगे। और यहाँ पे भी लेदरेट का यूजेस किया गया है। अंदर की तरफ हल छोटा सा स्टोरेज आपको मिलता है, मोबाइल वगैरह या की वगैरह आप रखना चाहें तो वो आप यहाँ पे रख पाएंगे।
और जैसे मैंने बताया था कि सोनी का म्यूज़िक सिस्टम मिलता है, तो यहाँ पे ये वूफर यहाँ पे दिया गया है, स्पीकर बेसिकली आप बोल दीजिए। यहाँ पे सोनी की बैजिंग भी दी गई है। और नीचे की तरफ जब चेक करते हैं तो ये आपको कूल ग्लो बॉक्स यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसके अंदर आपको लाइट भी दी गई है नाइट यूजेस के लिए, और ऊपर की तरफ यहाँ पे Scorpio n की बैजिंग भी देखने को मिल जाएगी। जब इधर की तरफ आप देखते हैं तो आपको को ड्राइवर साइड वैनिटी मिरर देखने को मिलेगा और ड्राइवर साइड आपको टिकट होल्डर दिया गया है। स्पीकर्स आपको ये ऊपर की तरफ रूफ में भी यहाँ पे मिलेंगे। सो, ये आपको यहाँ पे एक बटन दिया गया है जिससे आप सनरूफ को ओपन और क्लोज आप करना चाहें तो कर पाएंगे। ओपनिंग आप देख लीजिए, ओपनिंग जो है इसकी नॉर्मल है क्योंकि ये जैसे इलेक्ट्रिक सनरूफ है तो जो इतनी ओपनिंग रहती है रेगुलर तो एक बंदा आराम से यहाँ से निकल सकता है। वैसे बाहर निकलना नहीं चाहिए क्योंकि इलीगल है। आप इसका व्यू का मज़ा ले सकते हैं इसको ओपन करके। और I R V M जो है ये आप यहाँ से मैनुअली इसको डे नाइट कर सकते हैं। सो ये थे इस कार के इंटीरियर्स। अब बात कर लेते हैं सेफ्टी फीचर, इंजन स्पेसिफिकेशन और सबसे मेन प्राइस के बारे में। सो, बात करें सेफ्टी फीचर्स की तो यहाँ पे आपको dual airbag, driver co driver, ABS brakes with EBD, all four disc brakes, reverse parking sensors, ये तो सब आपको स्टैंडर्ड मिल रहा है। लेकिन जैसे जैसे आप वेरिएंट अपग्रेड करेंगे, जैसे ये टॉप वेरिएंट है तो यहाँ पे और भी काफ़ी सारे सेफ्टी फीचर्स आपको मिल जाएंगे। जैसे सिक्स एयर बैग्स हो जाएंगे, कर्टन और साइड एयर बैग्स भी आपको मिलेंगे, फ्रंट में कैमरा, रियर में कैमरा और सामने भी आपको सेंसर्स मिल जाते हैं बेसिकली कॉर्नरिंग के लिए। ई एस पी फंक्शनैलिटी आपको मिलेगा, hill hold, hill descendant control आपको मिलेगा, ऑल फोर डिस्क ब्रेक्स तो मैंने आपको बता ही दिया था कि वो सभी वेरिएंट्स के अक्रॉस स्टैंडर्ड यहाँ पे रखी गई है। उसके बाद जो इसका स्टांस है गाड़ी का वो काफ़ी अच्छा है, तो आपकी जो सिटिंग है वो काफ़ी ऊपर की तरफ होती है, तो ये भी एक इसके अंदर एड ऑन यहाँ पे करता है। सो, अब बात करते हैं इंजन की। तो ये जो गाड़ी है आपको पेट्रोल और डीजल दोनों फ्यूल ऑप्शन के साथ में यहाँ पे अवेलेबल है। जैसे ये फोर बाई फोर है, यहाँ पे सिर्फ आपको डीजल इंजन ऑप्शन ही मिलता है। और एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूँ, जब भी आप फोर बाई फोर इस गाड़ी के अंदर लेंगे तो आपको सेवन सीटिंग का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पे six seater four by four के साथ अवेलेबल नहीं है। इंजन्स पे आ जाते हैं, पेट्रोल की यहाँ पे पहले बात कर लेते हैं। तो 2.0 लीटर्स का आपको इंजन मिलता है जो आउटपुट जनरेट करता है 203 पी एस की, और यहाँ पे मैनुअल ट्रांसमिशन भी आपको मिलेगा और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन भी मिलेगा। तो मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ जो टॉर्क आउटपुट यहाँ पे रहेगी 370 न्यूटन मीटर्स का रहेगा, और जो ऑटोमेटिक के साथ टॉर्क आपको मिलेगा 380 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क यहाँ पे मिलेगा। अब बात कर लेते हैं डीजल इंजन की। तो 2.2 लीटर्स का आपको यहाँ पे इंजन मिलता है जो आपको आउटपुट जनरेट करता है डिफरेंट डिफरेंट, क्योंकि वेरिएंट के हिसाब से यहाँ पे जो इंजन की आउटपुट है वो ट्यून की गई है। अगर आप जेड टू और जेड फोर लेते हैं तो वहाँ पे जो आउटपुट रहेगी 132 पी एस की आपको मिलने वाली है, और जो टॉर्क है 300 न्यूटन मीटर्स का आपको मिलेगा। लेकिन जब आप इनसे अपर वेरिएंट्स में जाते हैं तो वहाँ पे आउटपुट जो रहेगी वो काफ़ी अच्छी खासी आपको मिलेगी, 175 पी एस की आपको आउटपुट मिलेगी। और जब आप चले जाएंगे मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ जो टॉर्क रहेगा 370 न्यूटन मीटर्स का आपको मिलने वाला है, और जब आप ऑटोमेटिक में जाएंगे तो 400 न्यूटन मीटर का टॉर्क आपको मिलेगा।
जो इससे पहले मैंने आपको बताया था कि जहाँ पे आपको 300 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल रहा है, वो सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन साथ ही आपको वहाँ पे मिलने वाला है। सो, अब बात करते हैं कार के प्राइस के बारे में। तो अभी मैं सिर्फ आपको इस डीजल वेरिएंट का बता रहा हूँ, लेकिन जो सभी वेरिएंट्स के प्राइस है वो सामने स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहे हैं। और अगर आप इस फोर बाई फोर को कंसीडर करते हैं डीजल मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ, जो आपको पड़ेगा इक्कीस लाख चौरानवे हज़ार इसका एक शोरूम प्राइस है। और अगर जैसे ये ऑटोमेटिक है आप इसको कंसीडर करते हैं तो तेईस लाख नब्बे हज़ार इसका एक्स शोरूम प्राइस आपको पड़ेगा। और जो सामने प्राइजेज आपको दिखाई दे रहे हैं ये सभी एक्स शोरूम प्राइजेज है। रेस्ट आप ऑन रोड कैलकुलेट कर सकते हैं अपने स्टेट के अकॉर्डिंग। सो ये था हमारा एक डिटेल्ड वीडियो इस mahindra scorpio n पे। और अगर आप कोई भी महिंद्रा की कार परचेज़ करना चाह रहे हैं तो जो डीलर के contact details हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएंगे, आप वहाँ से डिटेल्स लेके कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। आप मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।